Subscribe to our channel and press the bell icon. Good morning friends, welcome to our YouTube channel sir Abdul sattar Khan. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। Twelfth English new syllabus 1.2 on saying please, brainstorming activities and question answer. कुछ लिमिटेड एक्टिविटीज़ लिए हैं, इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़। क्वेश्चन नंबर वन है complete the following. A one है global understanding, list the people and their behaviour that made the passenger rude and ill mannered. यानी जो लोग जिनका बर्ताव की वजह से पैसेंजर परेशान होते हैं उनका नाम लिखना है। पहला कौन है? हाउसमेड, दूसरा कुक यानी बावर्ची, तीसरा एम्प्लॉयर्स वाइफ, चौथा एम्प्लॉयर, पांचवा पैसेंजर और छठा lift man. A two question complex factual activity है, find the reasons for the lift man's uncivilised behaviour. यानी जो लिफ्ट मैन का जो ख़राब बिहेवियर था, ख़राब बर्ताव था, उसके बारे में वजह लिखना है। Reasons for the lift man's uncivilised behaviour when the passengers was rude and ill mannered towards him. He was actually hurt by the slur cast by the passenger on his social status. यानी लिफ्ट मैन को आ, जब फफ्ती कसी थी, स्लर कसा था, तो उसकी वजह से उसकी जो समाजी रुतबा है उस पर असर पड़ रहा था, इसीलिए वो गुस्सा हो गया था। The passengers discourtesy was a wound to his self respect. अब जो पैसेंजर था जो लिफ्ट में ऊपर की तरफ जा रहा था, उसने कर्टसी से यानी अदब से पेश नहीं आया था, इसीलिए लिफ्ट मैन की सेल्फ रेस्पेक्ट पे असर पड़ा था। इन्फेरेंस इंटरप्रिटेशन एनालिसिस की एक्टिविटी है। Explain the sentence. The pain of a kick on the shins soon passes away, but the pain of a wound to our self respect और our vanity may poison a whole day. यानी जो हमारी आ, हमारे सेल्फ रेस्पेक्ट पर जो ज़ख्म आते हैं वो हमारे दिन भर हमारे हवास पर छाए रहते हैं। इसकी वजह लिखिए। इसका जवाब है this means that if we are physically attacked and injured the pain of the wounds will soon heal and be forgotten. यानी अगर हमारे को आ, किसी ने फिज़िकली असॉल्ट करा, हमारे ज़ख्मी कर दिया, तो ज़ख्म तो भर जाते हैं, but if our self respect और pride is hurt it may poison our life and behaviour for a much longer time. लेकिन अगर अगर हमारे सेल्फ रेस्पेक्ट को अगर किसी ने दुख पहुंचाया, हरा कर दिया या परेशान किया, तो हमारे बर्ताव पर बहुत बुरा असर पड़ता है।
It is not possible for the law to become the guardian of our private manners. Explain. ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम क़ानून हमारे जो निजी तौर तरीक़े हैं उसके बारे में भी देखभाल कर सके। ऐसा है क्या क़ानून में कोई बात है कि किसी ने आपको गाली दे दिया तो आप तो बिल्कुल है, लेकिन उतना तो नहीं हो पाता है। जो आम मैनर्स होते हैं, जैसे कि आपने इज़्ज़त से बात नहीं किया, जी आइए जी बैठिए, तो ऐसा कोई क़ानून है क्या? नहीं है। The area of moral offence is quite vast and no laws or command, commandments can cover this area. In addition, social civilities, speech and manners are of so many types and the interpretation of these ideas are so different that no court could administer a law which govern them. Hence, it is not possible for the law to become the guardian of our private manners. यानी अगर आप अगर आप तो किसी से बातचीत कर रहे हैं, कोई अच्छी तरीके से बात नहीं करता, आपके साथ सोशल कर्टेसी नहीं बताता, तो ये क़ानून के हद में नहीं आता। ये तो आपका निजी बात है और आपको अच्छे अखलाक और अतवार से पेश आना चाहिए, ये आपका निजी मामला हो सकता है। पर्सनल रिस्पांस का क्वेश्चन है, इसका आंसर हम देखेंगे। The service of the police is necessary necessary for the implementation of law in our society. Do you think you require this service for a good social environment? Discuss and write. यानी जो पुलिस का जो है वो क़ानून की अमल आवरी और समाज में बेहतर कारकर्दगी के लिए ज़रूरी है और वो बेहतर समाज में माहौल तअय्युन कर सकते हैं पुलिस वाले, इसके बारे में बताइए। No, we can not have the police monitoring us for social and moral offence. यानी कि ये आपकी जो समाजी और अक़दारी बातें होती है, सीधी सादी बातें होती है, उसके लिए पुलिस का क्या काम? आप आपस में गाली गलौज करेंगे और पुलिस को बुलाएंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर for example, one can not be punished if one refuses to smile at one acquaintance और से thank you. One can not be punished if one doesn't hold the door open for the person who is following. यानी अगर आपने किसी को thank you नहीं कहा, किसी को सॉरी नहीं कहा, या किसी ने आपने दरवाज़ा खोलकर आप जा रहे हैं, पीछे से कोई आ रहा था, आपने दरवाज़ा खुला नहीं रखा, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो पनिशेबल ऑफेंस है। These are good manners, ये तो अच्छे अखलाक है और courtesy, and they have to be taught right from the childhood and they will change in different cultures and different circumstances. ये बच्चों पर किए जाने वाले बेहतरीन क़दरें हैं, संस्कार है, जिसकी वजह से आप इन हालात को सही तरीके से हल कर सकते हैं। Whether person follows them or not depends on the individual. However, if these little courtesies are followed, life will become much simpler and more pleasant for everyone. यानी इस किस्म की चीज़ें अगर आपकी ज़िंदगी में आएगी तो आपकी ज़िंदगी और ज़्यादा खुशी और शादमानी से भर जाएगी। Question number one, sorry question number two का ए वन एक्टिविटी है, ये ग्लोबल अंडरस्टैंडिंग की एक्टिविटी है। List the people and the behaviour that made the passengers rude and ill mannered. ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर टू का ए टू है, कॉम्प्लेक्स फैक्चुअल एक्टिविटी है। Machine of life oiled and running sweetly, इसका आपको मतलब लिखना है। We can keep the machine of life oiled and running sweetly by using courteous words like please and thank you to acknowledge a service. यानी प्लीज़ और थैंक यू बोलने से ही आप अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को बेहतर तरीके से चला सकते हैं। Complete the following. The public owes much to the Underground Railway Company because they insist on a certain standard of civility in their employees and take care that the standard is observed. अगले का जवाब है Write the meaning of the following words: endorse, verdict, resentment and calling. Endorse यानी express support, verdict यानी judgment, resentment यानी anger, calling यानी vocation और profession. उसके बाद अगला क्वेश्चन है find out the meaning of the phrase give and take and use it in your own sentence. Give and take का मतलब होता है एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़। इसका सेंटेंस क्या है? The TV stars engaged in an interesting give and take which was enjoyed by the audience. यानी टीवी स्टार्स एक दूसरे के साथ तबादले ख्याल कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे और लोग उससे महजूज हो रहे थे, खुश हो रहे थे। A three inference interpretation analysis की एक्टिविटी है। Describe the stale old trick according to the conductor. ये बहुत पुरानी तरीके की एक ट्रिक है जिसका कंडक्टर ने बयान किया था, उसे हमने यहाँ पर लिखना है। Pretending that you have forgotten your purse and at home and hence do not have the fare for the ticket is a stale old trick. According to the conductor, the conductor does not say this. The narrator only imagines that he may do so. यानी पुराना जो तरीक़ा था कि मैं पर्स भूल कर आ गया, घर पे बैग रह गया, अब टिकट के लिए पैसे नहीं है, तो ये तमाम चीज़ें पुरानी हो गई है और कंडक्टर कहता है पुरानी ट्रिक अब इस्तेमाल मत करो। ये इन्फेरेंस की ए थ्री की एक और एक एक्टिविटी है। Describe the experience which made the narrator comfortable in the bus. The conductor had trampled on the narrator's sensitive toe, causing him pain and agony. However, the, however, the conductor had then explained matters and apologized so profusely that the narrator forgot his pain and anger. After this experience, <coughs> the narrator always observed his constant good nature and cheerful behavior with pleasant with pleasure and felt comfortable in his presence. यानी जो कंडक्टर ने उसके साथ बिहेव किया था, उसका पैर दबा दिया था, एड़ी दबा दिया था, उससे उसे बुरा नहीं लगा। बाद में उसने माफ़ी मांग ली और वो हमेशा उससे अच्छा बर्ताव करता रहा। <coughs> पर्सनल रिस्पांस की एक्टिविटी है। Write the impact of good temper and <coughs> kindliness on society in the light of good mannered conductor.
यानी <coughs> समाज पर एक बेहतर कंडक्टर के जो तरीक़ेकार था उससे क्या असरात पड़ सकते हैं वो लिखना है। The conductor was always cheerful and kind hearted to everyone in the bus. This spread to his passengers and they too become cheerful and good humoured. यानी जो कंडक्टर था वो हमें दिल रहम दिल था और हमेशा लोगों से से खुश खुलूस से और खुश उसलूबी से पेश आता था और लोग उससे महजूज़ भी होते थे। They would naturally pass on their feelings after getting off the bus. This is this thus in society, if people are good tempered, cheerful and kind, it will spread to others and they too will start behaving in a similar manner. This will lead to a happy and compassionate society. यानी कंडक्टर ने जिस किस्म का बर्ताव किया था तो जब लोग बस से उतर जाते लोगों को दूसरों को भी बताते और वो दूसरों को बताकर वो अपनी खुशी का इजहार करते और यही चीज़ हर तरफ दूसरे लोगों में भी अच्छे बर्ताव के लिए एक मशाल राह बन जाती थी। ये लास्ट क्वेश्चन है। A modest calling can be made dignified by good temper and kindly feeling. Explain the statement with examples. यानी एक बेहतर तरीके से अगर किसी से बातचीत की जाए तो वो एक अच्छी मिसाल बन जाती है। इसका जवाब दीजिए। This means that whatever career or job one has, however simple or modest, it can be made more dignified by behaving in a good tempered and cheerful manner and with kindliness towards the people one comes in contact with. यानी अगर आप किसी से अच्छी तरीके से, सादगी से, बेहतर तरीके से, खुशी खुशी से मिलेंगे, इज़्ज़त से मिलेंगे तो आपकी रहम दिली से लोग खुश हो जाते हैं और ये एक अच्छी मिसाल क़ायम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर one comes in contact even a simple job like that of a security guard at a, at a mall can be made pleasant and dignified if the guard smiles and says thank you or good morning every time he she checks a person. A sweeper's job can also be made more dignified if he she just nods and smiles at passers by or help them if they are in need. यानी अगर कोई गार्ड की नौकरी कर रहा है, लोगों से मिलते वक्त मुस्कुराता है, उन्हें शुक्रिया कहता है, गुड मॉर्निंग कहता है, तो लोग खुश हो जाते हैं। सफाई वाला भी बहुत खुश हो सकता है अगर वो अपनी उसे लोग इज़्ज़त देंगे। तो यही चीज़ लोगों के लिए सेइंग प्लीज़ जो है इसका एक बेहतर असर बनता है। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात हो।